हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Gk with AZim YouTube channel में। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है पादप जगत का वर्गीकरण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। इससे अक्सर परीक्षाओं में कुछ सवाल पूछे गए हैं, जिसमें हम आसान और मुश्किल सारे सवालों को देखेंगे। ये दो भाग में होगा, पहला भाग आज है और उसके बाद अगला आएगा। तो इससे कुछ सवाल हैं जो हम लोग आज देखते हैं। पहला सवाल है, लैमार्क ने जीवों को कितने भागों में बांटा था? तीन भागों में, जीवाणु, कवक और शैवाल। दो में पादप और जंतु। चार पादप, जंतु, जीवाणु और विषाणु। पाँच जीवाणु, कवक, शैवाल, पादप और जंतु। इसका ऑप्शन होगा बी, दो। पादप और जंतुओं में लैमार्क ने सबसे पहले इसको बांटा था, तो इसका ऑप्शन बी सही होगा। जीवों को वैज्ञानिक रूप से सबसे पहले किसने वर्गीकृत करने का प्रयास किया था? डार्विन ने, लैमार्क ने, लीनियस ने, विटकर ने। सबसे पहले लीनियस ने किया था, इसका ऑप्शन सी सही होगा। कैरोलस लीनियस ने जीवों को सबसे पहले वर्गीकृत का प्रयास किया था। द्विपद नाम, अगला सवाल होगा, द्विपद नाम पद्धति द्वारा जीवों का नामकरण का प्रयास सबसे पहले किसने किया था? डार्विन ने, लैमार्क ने, लीनियस ने, विटकर ने। लीनियस ने। लीनियस ने ही द्विपद नाम पद्धति दिया था और यहीं से जीवों के उनकी उत्पत्ति और जातीय गण और वंश के आधार पर उनको बांटा गया था। अगला, लीनियस ने वर्गीकरण के कुल कितने इकाइयों का प्रयोग किया था? पाँच, छः, सात, चार। इसका ऑप्शन बी सही होगा, छः। छः इस्तेमाल किया था। पहले तो पादप और जंतु में क्या था वो वो था, उसके बाद उसका था संघ था, वर्ग था, गण था, कुल था, वंश था और जाति था। कुल छः भागों में उनको वो बांटा था और इस हिसाब से उन्होंने उसका नामकरण किया था। अगला, जीवों के वैज्ञानिक नाम सदैव मुद्रित किए जाते हैं, बड़े अक्षरों में, छोटे अक्षरों में, तिरछे अक्षरों में या रोमन अक्षरों में। इसका ऑप्शन सी सही होगा, तिरछे अक्षरों में। इटैलिक अक्षर में हमेशा वैज्ञानिक नाम को लिखा गया है, ठीक है। बुलाने वाले नाम अलग होते हैं और वैज्ञानिक नाम अलग होते हैं। अगर आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो मैंने उस पर जीवों के वैज्ञानिक नाम का लिस्ट भी उस पर दिया है। अगर आप चाहें तो मेरे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएं। वनस्पति जगत का आधुनिक वर्गीकरण किसने किया था? लीनियस ने, विटकर ने, ओस्टवाल्ड टिपो ने, ओसवाल्ड टिपो ने, लैमार्क ने। इसका ऑप्शन सी सी सही होगा, ओसवाल्ड टिपो ने। सबसे पहले 1942 में उन्होंने जीवों को में पादप जो है जगत यानी पादप जगत उसका वर्गीकरण किया था।
अगला, तो इसका ऑप्शन सी सही होगा। अगला होगा, वनस्पतियों को कितने उपसंघों में बांटा गया है? दो, तीन, चार या पाँच? दो। देखिए यहाँ पे जान लीजिए, पादप वाला जो हुआ था वर्गीकरण सबसे पहले ओस्टवाल्ड टिपो ने 1942 में किया था और उन्होंने पादप को दो भागों में बांट दिया था। पहला था thallophyta और एक था ambroyophyta. इन्होंने क्या किया था कि thallophyta वे होते हैं जिनमें निषेचन की क्रिया में भ्रूण नहीं बनने वाले पादप। इनमें थे शैवाल, कवक और जीवाणु। जीवाणु भी क्या होते हैं? पादप होते हैं। तो इस शैवाल, कवक और जीवाणुओं को लाया गया। अब इसमें जो होते हैं वो होते हैं cyanophyta, euglenophyta, chlorophyta, cryophyta, pyrophyta, phaeophyta, rhodophyta. ये जो सात जो होते हैं ये केवल शैवालों के ही किस्म हैं, जो शैवालों के उनके रंग स्थिति के हिसाब से बांटा गया। उसके बाद साइ उसके बाद आठवां जो आता है साइजोमाइकोफाइटा, इसमें आते हैं जीवाणु, और मिक्सोफाइटा और यूमाइकोफाइटा में आते हैं कवक। तो इसमें शैवाल, जीवाणु और कवकों को इसमें रखा गया। अगला जो भाग था उसको कहेंगे ambroyophyta, यानी वे पौधे जिनमें भ्रूण बनता है। अब इनमें भ्रूण वाले कौन से हैं, यानी वे पौधे जान लीजिए जिनमें भ्रूण यानी बीज बनते हो कहीं ना कहीं से, भ्रूण वाले, इसको कहा गया Brayophyta और एक था ट्रेकियोफाइटा। Brayophyta में वे थे पौधे जिनमें संवहनीय ऊतक यानी फ्लोएम एवं जाइलम का अभाव था। ठीक, इसमें इनमें वास्तविक जड़ें नहीं थीं, केवल इनमें जड़ के स्थान पर मूलाभास होते हैं। इनमें तीन आते हैं, लीवर वर्ट यानी इसी को ही हिपैटिसी कहा गया, ठीक है। उसके बाद आता है मसाई, उसके बाद एंथोसीरोटी कहते हैं इसको। ये तीन थे वर्ग। इसमें लीवर वर्ट यानी हिपैटिसी में आता है रिकिक्सिया, और इस वाले में आता है हसाई में आता है मांस का आता है, ठीक है, हर्केशिया आता है, और फ्यूनेरिया जैसे पौधे आते हैं इसमें। ये पौधे जान लीजिए, अगर आपको बात समझ में ना आए तो ये जानिए कि ये Brayophyta वे होते हैं जीव भ्रूण वाले जिनमें संवहनीय ऊतक अर्थात जिनमें संवहनीय ऊतक यानी जाइलम एवं फ्लोएम एवं जड़ों का अभाव होता है। नाम थोड़े से अजीब हैं, लेकिन एक दिवसीय परीक्षा के खास तौर से सीजीएल या एसएससी की करते हैं तैयारी तो ये क्वेश्चन उसमें बनता है, आपको ये जानना ही पड़ेगा क्योंकि ये हाई स्कूल का कोर्स है। अगला आता है ट्रेकियोफाइटा। इनमें सामान्य ऊतक, जड़ें, पत्तियां, तना सब होती हैं। इनमें चार भाग होते हैं। पहला होता है साइक्लोपसीडा, दूसरा होता है लाइकोपसीडा, और एक होता है स्फिनोपसीडा, और फोर्थ होता है टेरोपसीडा। इसमें ये जो तीन है उतने मेन नहीं है, इनसे उतने सवाल आते उतने नहीं है, इतने ज़्यादा इनके ग्रुप नहीं है। लेकिन ट्रेकियोफाइटा का जो चौथा वाला जो होता है भाग टेरोपसीडा जो होता है, इसमें होते हैं तीन भाग। यहाँ से सबसे ज़्यादा सवाल यहाँ से आते हैं। तो इसमें तीन होते हैं, पहला होता है टेरियोफाइटा, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म को अनावृत्ति बीजी जबकि एंजियोस्पर्म को आवृत्ति बीजी कहा गया है। देखिए ये जो होते हैं टेरोफाइटा वाले यानी फिलिसिनी वाले, इनमें पुष्प नहीं होता है और ये इनको ये जली हैं, इनमें निषेचन के लिए जल चाहिए, बीज का इनमें निर्माण नहीं होता है। जैसे फर्न, एजोला, एल्बिनिया और मार्सिलिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें एजोला ये अक्सर आता है परीक्षा में। जिम्नोस्पर्म वाले ये होते हैं कि बीज आवरण इनमें नहीं होता है, परागण वायु द्वारा होता है, यानी परागण की क्रिया वायु द्वारा होता है। इसमें सबसे प्रमुख है, इसमें सबसे प्रमुख है साइकस, चीड़, सिको, सिकोया, देवदार, फर एवं स्प्रू। और जबकि एंजियोस्पर्म बीजी होते हैं, बीज वाले, इनके बीज क्या होते हैं, ढके हुए होते हैं और इनके जननांग पुष्प हैं, ठीक है। और ये इनके बीज क्या होते हैं, बंद होते हैं। ये दो ही टाइप के होते हैं, एक बीजी पत्री जज और द्विबीजी पत्री होते हैं। एक बीज वाले वे बीज जो एक ही होते हैं, द्वि वाले जो दो पत्रों से मिलकर बने होते हैं। इनको फोड़ेंगे तो दो दो तरह के पत्र आते हैं, ऐसे होते हैं ये दो वाले। तो इसमें एक बीजे में होते हैं लहसुन, प्याज, गन्ना, गेहूं, जौ, खजूर, मक्का, चावल, बांस, ताड़, नारियल, सुपारी, जायफल, ज्वार, बाजरा, केला। जबकि द्विबीज पत्री जो होते हैं इनमें है सरसों, कपास, गुड़हल, सूरजमुखी, दलहनी यानी सारे अरहर है, मटर है, आ, चना है, सब आते हैं इसमें। तेल वाले जो भी हैं वो आते हैं इसमें। बीज, बादाम है, काजू है, साइट्रस वाले फ्रूट यानी आपके नींबू हैं, मौसमी हैं, ये सब आएंगे। सेब है, मेहंदी है, टमाटर है, धनिया है, ज़ीरा है, जौफ है और अमरूद है। द्यू द्यू बीजी हैं ये, समझ आया। तो ये एक स्ट्रक्चर जो बनाए थे, ये बनाए थे ओसवाल टिपो ने बनाया था। ये आपको नाम आपको जानने ही पड़ेंगे क्योंकि इससे क्वेश्चन परीक्षा में आते हैं। यहाँ से देखिए जो छोटे हैं परीक्षा वहाँ पे आते हैं सवाल, और जबकि बड़े वाले इधर से आते हैं। जैसे आपके दरोगा हो गया, पुलिस हो गया, छोटे मोटे एग्ज़ाम जो होते हैं वहाँ से आते हैं। और बाकी एसएससी और रेलवे में तो सवाल आते ही आते हैं। तो आपको ये चीज़ें तो जाननी ही पड़ेगी। आगे ठीक है, ऐसे पौधे जिनके जड़, तना एवं पत्तियां नहीं होती तथा उनमें भ्रूण नहीं बनता उन्हें कहते हैं ट्रेकियोफाइटा, एम्ब्रियोफाइटा, thallophyta, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, भ्रूण नहीं इनमें बनता है, कौन सा होंगे, thallophyta. तो इसका ऑप्शन सी सही होगा। शैवाल जीवाणु कवक को किस उपसंघ में रखा गया है? ट्रेकियोफाइटा, एम्ब्रियोफाइटा, thallophyta, इनमें से कोई नहीं। इसका ऑप्शन सी सही होगा, thallophyta में शैवाल कवक एवं जीवाणु आते हैं।
कवक होते हैं मृतोपजीवी, सहजीवी, परपोषी या सभी। ऑप्शन इसका डी सही होगा, सभी। कवक सभी होते हैं। ठीक है। जीवाणुओं में जनन होता है द्विभाजन द्वारा, हुकलन द्वारा, बीजाणु जनन द्वारा, ए और सी दोनों। ए और सी दोनों। इसका ऑप्शन जो होगा वो डी सही होगा, ए और सी दोनों। द्विभाजन द्वारा भी होता है और बीजाणु जनन द्वारा भी होता है। सहजीवी पौधे का उदाहरण है चंदन, कवक, शैवाल या लाइकेन। इसका ऑप्शन सही होगा सही डी, लाइकेन। लाइकेन जो होते हैं सह सहजीवी के सबसे अच्छे उदाहरण होते हैं। ये शैवाल एवं कवक के क्या होते हैं? सहजीवी, आपस में जुड़े होते हैं, जिसमें शैवाल जो होता है वो कवक को देता है भोजन, जबकि कवक क्या है, शैवाल को देता है खनिज। इस तरह से जिन पादपों के शरीर जड़ तना पत्तियां होते हैं उन्हें कहते हैं thallophyta, ambroyophyta, क्लोरोफाइटा, साइनोफाइटा। इसका ऑप्शन बी सही होगा। जिनके तना एवं पत्ती होंगे, भ्रूण उनमें बनता है, ठीक है, उनमें क्या होते हैं, उनको ambroyophyta कहा गया है। तो इसका ऑप्शन जो होगा वो बी सही होगा। पांच जगत वर्गीकरण किसने किया था? लीनियस, विटकर, ओस्टवाल्ड, टिपो, लैमार्क। इसका चौदह का सही होगा बी, विटकर ने किया था। पांच जगत, उन्होंने पांच जीवों को पांच भागों में बांट दिया था। पहला का नाम था मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, पादप और जंतु। इस तरह पांच भागों में इन्होंने बांट। मोनेरा के अंतर्गत आने वाला जीव है <clears throat> प्रोटोजोआ, जीवाणु, वेल या मधुमक्खी। ऑप्शन होगा इसका जीवाणु। जीवाणु में कौन आते हैं मोनेरा में? तो जीवाणु आता है और वो आते हैं शैवाल आते हैं। जीवाणु और शैवालों को मोनेरा ग्रुप में रखा गया, इनको मोनेरा ग्रुप में रखा गया है। पांच जगत वर्गीकरण के अंतर्गत प्रोटोजोआ को किस जगत में रखा गया है? प्रोटिस्टा में। मोनेरा में कवक, शैवाल एवं जीवाणु, प्रोटिस्टा में प्रोटोजोआ ग्रुप, फंजाई में कवक, पादप में आते हैं पौधे, जंतु यानी यानी हिलिया में समस्त एनिमल वाले चीज आते हैं। इस तरह पांच जगत में उन्होंने बांटा था। ये प्रश्न आए हुए हैं सब हैं। जिन पादपों के जननांग पुष्पों में होते हैं उन्हें कहते हैं आवृत्ति बीजी, अनावृत्ति बीजी, फिलिसिनी, इनमें से कोई नहीं। इसका ऑप्शन ए सही होगा, आवृत्ति बीजी। कौन सा होगा वो? आवृत्ति बीजी होगा, यानी ये वाले। एंजियोस्पर्म पुष्पीय होते हैं, यानी इनके पुष्प होंगे और इनमें जनन की क्रिया पुष्पों द्वारा होती है। तो इसका बी सही, ए होगा सही। अठारह, जिन पादपों के बीज नग्न आवरण कवच नहीं होता उन्हें कहते हैं आवृत्ति बीजी, अनावृत्ति बीजी, फिलिसिनी, इनमें से कोई नहीं। अठारह का बी सही होगा, अनावृत्ति बीजी, ये वाले।
जिम्नोस्पर्म। ये परीक्षा में ये क्वेश्चन आए हैं। देखिए आपके लिए शब्द टेढ़ा भले ही हो, लेकिन ये सवाल तो आते हैं, ये कोर्स का है। किसी भी हाई स्कूल के बुक को उठाएंगे तो आपको ये सारे टॉपिक उसमें मिल जाएंगे। द्विबीजपत्री पौधों के जड़ प्रायः होते हैं अपस्थानिक, मूसला, झाड़ीदार या शाखाहीन। इसका ऑप्शन बी सही होगा, मूसला जड़ होते हैं। मूसला जड़ ऐसे होंगे, ये ये ऐसे होंगे, नोकदार तुर्कनुमा होते हैं, ये ऐसे होंगे, इनको मूसला जड़ कहते हैं। ठीक है, तो ये भी जान लीजिए। किस प्रकार के पौधों के पत्तियां समांतर शिरा विन्यास होते हैं? द्विबीज पत्री, एक बीज पत्री, फिलिसिनी या Brayophyta. इसका ऑप्शन होगा बी, एक बीज पत्री। समानांतर विन्यास का अर्थ क्या होता है जान लीजिए। उनकी पत्तियां ऐसे होंगी और इनमें शिराएं ऐसे होंगी। ये एक बीज होते हैं, एक बीज पत्री वाले होते हैं। और जिनमें शिराएं ऐसे निकली होंगी, जाल बना होगा, ये द्विबीज होती हैं। और ये इनकी जड़ ऐसे होंगी, मूल वाली होंगी, और जबकि इनकी झाड़ीदार या अपस्थानिक होगी एक बीज की। ये भी एक फ़र्क है, ये भी आप जान लीजिए। फिर गुड़हल, सूरजमुखी, सरसों, मटर, चना, आम तथा किस प्रकार के पौधे हैं? अनावृत्ति बीजी, द्विबीज पत्री, एक बीज पत्री या फिलिसिनी। द्विबीज होते हैं, ये हमेशा इसमें द्विपत्र होते हैं। ठीक है, तो इसका ऑप्शन बी सही होगा। गेहूं, चना, गेहूं, चावल, मक्का, प्याज, गन्ना किस प्रकार के होते हैं पौधे हैं? तो अनावृत्ति, द्विबीज पत्री, एक बीज पत्री या फिलिसिनी। इसका ऑप्शन सी सही होगा, एक बीज पत्री। एक बीज वाला में देखिए चावल होगा, बांस है, मक्का है, खजूर है, जौ है, लहसुन, प्याज, गन्ना, गेहूं है, ताड़ है, नारियल, सुपारी, जायफल, ज्वार, बाजरा, केला। नौ आपको दिखता हो तो मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ, आप इसको यहाँ से कर लीजिएगा नोट। ये नोट कर लीजिए, ये ज़रूरी है, ये वाला हिस्सा बहुत ज़्यादा, और ये तो है ही है। आपको ये स्ट्रक्चर समझ में ना आए तो मैं ये video के लास्ट में दूंगा, आप वहाँ से इसको उतार लीजिएगा और ये अपने बुक पे ये स्ट्रक्चर बना लीजिएगा, इससे बहुत ज़्यादा सवाल आते हैं। ठीक है, तो इसका ऑप्शन जो होगा सी सही होगा बाईस का। ईस्ट किसके अंतर्गत आता है? जीवाणु, प्रोटोजोआ, फंजाई, जंतु। फंजाई। ईस्ट क्या है? कवक है, कवक के उदाहरण है। इसका ऑप्शन सी सही होगा। शैवालों का अध्ययन कहलाता है साइटोलॉजी, फाइकोलॉजी, पोमोलॉजी, पैलो पैथोलॉजी। इसका ऑप्शन बी सही होगा, फाइकोलॉजी शैवालों का अध्ययन है, जबकि साइटोलॉजी कोशिका का अध्ययन है, पोमोलॉजी फलों का अध्ययन है, जबकि पैथोलॉजी रोग का अध्ययन है।
पौधों के आंतरिक संरचना का अध्ययन किसके अंतर्गत आता है? पोलियोबॉटनी, एनाटॉमी, फार्मोलॉजी, हिस्टोलॉजी। इसका ऑप्शन बी सही होगा, एनाटॉमी। पादपों का भी उसके आंतरिक भाग का अध्ययन है, ठीक है, इसका ऑप्शन बी सही होगा। तालाब का रेशम किसे कहते हैं? म्यूकर, एजोला, स्पाइरोगायरा, सिस्टोपस। इसका ऑप्शन सी सही होगा, स्पाइरोगायरा। जीवाणुओं किस उपसंघ में रखा गया है? पाइरोफाइटा, रोडोफाइटा, क्लोरोफाइटा या साइजोमाइकोफाइटा। इसका ऑप्शन डी सही होगा, साइजोमाइकोफाइटा। ओस्टवाल्ड टीपो द्वारा जो बांटा गया था उसमें जीवाणुओं का एक ही ग्रुप है, साइजोमाइकोफाइटा। सात केवल शैवालों के लिए ग्रुप थे, एक जीवाणु के लिए और दो कवकों के लिए, कुल दस ग्रुप हैं thallophyta में। ये शैवालों के लिए था, ठीक है। और इसमें ambroyophyta में दो ग्रुप था, Brayophyta और ट्रेकियोफाइटा। और ट्रेकियोफाइटा में चार ग्रुप होते हैं और चौथा ग्रुप में फिर तीन ग्रुप होते हैं और ये थर्ड तीन ग्रुप में फिर दो ग्रुप होते हैं। इस तरह से पादपों को बांटा गया है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन जो होगा वो डी सही होगा, साइजोमाइकोफाइटा। सबसे लंबा आवृत्ति बीजी पौधा है सागौन, देवदार, यूकेलिप्टस या ताड़। इसका ऑप्शन सी सी सही होगा, यूकेलिप्टस। सबसे लंबा अनावृत्ति बीजी पौधा है बांस, सिकोया, ताड़, वोल्फिया। इसका ऑप्शन बी सही होगा, सिकोया। अगला सबसे छोटा आवृत्ति बीजी पौधा है बांस, सिकोया, ताड़। इसका ऑप्शन सही हो, इसका ऑप्शन है बांस, सिकोया, ताड़, वोल्फिया। इसमें होगा सबसे छोटा में वोल्फिया। सबसे छोटा आवृत्ति बीजी पौधा है कौन सा है? वोल्फिया। तो ये भी आप याद किए रहिए। तो ये कुल तीस सवाल थे, अगले वाले में फिर तीस सवाल होंगे, दो भागों में होगा। लेकिन आप क्वेश्चन तभी कर पाएंगे सही जब आप, इसमें मैंने video भी बनाया है, आप जब इस स्ट्रक्चर को सही तरीके से जानेंगे तब, उसके बाद इसके उदाहरण तभी आप जानेंगे, क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ कि इसमें सारे मैंने उदाहरण नहीं दिए हैं। तो अब वोल्फिया दिया हुआ है तो ये आवृत्ति बीजी है, तो आवृत्ति बीजी कहाँ पे होगा? तो यहाँ पे है, इस ग्रुप में आता है वो, तभी आप जान पाएंगे कि वो पौधा या वो जीव इसमें कहाँ है, किस जगह पे है, ये आपको आना चाहिए। तो ये थे कुछ सवाल, अगले वाले video में और सवाल होंगे और आगे चल के आरआरबी के भी जो सवाल हो जो हैं सवाल वो भी मैं उसको कराऊंगा। तो ठीक है, अगर ये video आपको अच्छा लगा है तो इसे करिएगा लाइक, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो करिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं फिर हम एक अगले video में, अब तक के लिए अलविदा, जय हिंद।